हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है संजय और आप सबका मेरे village rooftop garden या फिर desi murgi farming चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये मेरे कुछ desi murgi के बच्चे हैं। तो लगभग ये 120 दिन के आसपास के बच्चे हैं। तो आप इनको अच्छे से आराम से देख सकते हैं। ये desi murgi और असील के बच्चे हैं। तो वो वाली मुर्गी आप बीच में देख रहे हैं, वो असील की मुर्गी है और प्योर असील में है और ये असील प्लस देसी मिक्स की ब्रीड में आई है। तो ये लगभग आप बेगम असील बोल सकते हैं इसको। और ये असील का मुर्गा है और वो जेड वाइट desi मुर्गा है मेरा, desi murgi है, सॉरी, मुर्गा घर पे है, उसको थोड़ा चोट लगी है। कल मैंने वीडियो डाली थी, उसमें दिखाया था। तो मेरे सब्सक्राइबर ने बोला था कि फार्म वाले बच्चे दिखाइए सभी, तो ये फार्म वाले बच्चे हैं सभी। और ये मेरा मुर्गा है। तो यही मैं कल वाले वीडियो में बता रहा था फ्रेंड्स कि ये एक के जी का है और ये बाकी लगभग 600 ग्राम के हैं। तो लगभग काफ़ी बहुत तेज़ी से ग्रोथ किया है, सबको एक ही जैसा खाना मिलता है सब कुछ, लेकिन इसके अंदर थोड़े हार्मोन्स ज़्यादा बने हैं शायद, इसलिए इसलिए ज़्यादा ग्रोथ मारी है। आप देख सकते हैं इसका साइज़ और उसका साइज़ देख लीजिए। असील वाला ब-, असील मुर्गा बहुत कम ग्रोथ करता है और वैसा ही है कि बहुत स्लो ग्रोथ में मार कर रहा है। तो ये देख सकते हैं आप, लगभग 4 मंथ का होने वाला है, फिर भी इतना कम ग्रोथ में है। और ये देखिए आप सब देख सकते हैं अच्छे से। ये सात है इधर, एक घर पे है फ्रेंड्स, देख लीजिए आप। यहाँ पे मेरे पास में 3 मुर्गी हैं और ना, 4 मुर्गे और 3 मुर्गे हैं। तो मुर्गा एक तो वो है फ्रेंड्स, वो मुर्गा है, और एक वो मुर्गा है जो बड़ा वाला दिख रहा है, और एक असील वाला मुर्गा है। ये देख रहे हैं आप कितनी फुर्ती है, ये देख सकते हैं आप। पूरा अच्छे से हेल्दी है, अच्छे से खा पी रहे हैं और देख सकते हैं कितने एक्टिव है। तो मैं इनको सुबह सुबह 2 घंटे इनको खुला छोड़ देता हूँ, बाकी मुर्गों के साथ में भी। अभी इनको खुला छोड़ा हुआ है, अभी बाकी मुर्गों को निकालूंगा मैं इसके अंदर से। तो इसके लिए मैंने इनको इधर खुला रखा है। अभी ये थोड़ी देर खुला रहेंगे और सब कुछ है जो इधर कचरा वगैरह गिरा हुआ है, जो बचा कुचा है, वो सब खा पी लेंगे। बाद में मैं इनको इस पिंजरे में 2 घंटे बाद में इस पिंजरे में बंद कर दूंगा और फिर रात में 2 घंटे, शाम को 2 घंटे में निकालूंगा। और ये मेरे कुछ मुर्गे हैं, तो मैं इनको इस थोड़ा ये इनको सर्दी लगी है तो थोड़ा इधर इनको अलग सेपरेट करके रखा हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो आप लोगों को कैसी लगी? छोटी सी वीडियो थी बिल्कुल ही। और दाना पानी तो आप लोगों को पता ही है, मैं कुछ एक्स्ट्रा नहीं देता हूँ, बाजरा और गेहूँ दे रहा हूँ और, अ, ग्रीन वेजिटेबल्स वगैरह दे रहा हूँ, और बाकी कीड़ी मकोड़े वगैरह, चींटी वगैरह इधर, सॉरी, अ, कीड़ी मकोड़े हरियाणवी में बोलते हैं, अ, चींटियाँ बोलते हैं हिंदी में। तो चींटियाँ वगैरह ये खा लेते हैं, बड़ी जो बड़ी चींटियाँ होती हैं उन सबको ये खा लेते हैं। इधर काफ़ी आती है क्योंकि इधर दाना गिरता है तो आती रहती है, तो उनको खा लेती है। और बाकी इनको मैं घास फूस वगैरह डालता ही रहता हूँ। तो ठीक है फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरे बच्चे कैसे लगे हैं कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसी लगी है ज़रूर कीजिए, और लाइक लगी, मतलब अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए। धन्यवाद लास्ट तक वीडियो देखने के लिए आपका।